Good morning students, class है B SC part first, paper हम पढ़ रहे थे फर्स्ट, और कौन सी थी? विविक्त गणित, डिस्क्रीट मैथ। ठीक है, चलिए लास्ट क्लास में हम बुलियन अलजेब्रा पढ़ रहे थे। ठीक है, उसके हमने डी मॉर्गन नियम पढ़ा था, कैसे सॉल्व करते हैं कैसे नहीं करते। आपको रिजल्ट दिखाया था कि अगर किसी अवयव का उसके पूरक अवयव के साथ योग करो तो योग करते हैं तो वन आता है, सॉरी ज़ीरो आता है, हम्म, और मल्टीप्लाई करते हैं तो वन आता है, उल्टा बोल गया। योग करते हैं तो ज़ीरो आता, योग करते हैं तो वन आता है, और हाँ सही है, योग करते हैं तो वन आता है और मल्टीप्लाई करते हैं तो ज़ीरो आता है। ठीक है, तो आज हम दो तीन और चीज़ें, दो प्रूफ और देखेंगे हम दो चीज़ों के, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। ठीक है, तो सबसे पहला है आपका एक प्रूफ है, जैसे आपको प्रूफ करना है x dot y, x dot y का dash is equals to x dash plus y dash, ये आपको सिद्ध करना है। ठीक है, यानी इसका पूरक ये होगा। अब ये सिद्ध करना है तो मुझे पता है कि अगर इसका पूरक ये सिद्ध करना है तो मुझे पता है अगर इसके पूरक के साथ मैं योग करूंगा इसका तो क्या आएगा, वन आना चाहिए, और इसके पूरक के साथ इसका क्या करूंगा, मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या आ जाएगा, एक्स प्लस वाई डैश। यानी इंग्लिश में रिपीट कर रहा हूँ कि मुझे ये प्रूफ करना है तो मुझे पता है कि इसका कॉम्प्लीमेंट है ये, अगर इसका ये कॉम्प्लीमेंट है तो मुझे पता है कि अगर इसका कॉम्प्लीमेंट है तो इसका इसके साथ क्या करूँगा, अगर इसका इसके कॉम्प्लीमेंट के साथ क्या करूँगा, अगर मैं एडिशन करूँगा तो वन आना चाहिए, और इसका इसके कॉम्प्लीमेंट के साथ मल्टीप्लाई करूँगा तो ज़ीरो आना चाहिए। तो पहले मैं इस चीज़ को सिद्ध कर रहा हूँ, इसको प्रूफ कर रहा हूँ, इसको आपको करना है ज़ीरो वाली को, तो मैं इसको प्रूफ कर रहा हूँ ये वाली चीज़ को, यानी वन लेके आना है मेरे को। ठीक है, तो देखो कैसे लेके आऊँगा, वन लेके आना है मेरे को इसमें, तो प्रूफ कर रहा हूँ सॉल्यूशन, यानी x dot y plus x dash dot y dash, ये मुझे वन लेके आना है। ठीक है, तो मैं क्या करूँगा, देखो वन लेके आना है ना, हम्म, तो क्या हो जाएगा यहाँ से x dash plus y dash, यानी x dash plus y dash plus x, साहचर्य नियम लगा दिया मैंने, x plus x dash plus y dash plus y plus x dash plus y dash. Okay, ये क्या हो जाएगा यहाँ से साहचर्य फिर भी आऊँगा, x plus x dash plus x plus y dash, sorry plus y dash, यहाँ लगाऊंगा तो ये हो जाएगा y plus y dash plus x dash, क्या हो जाएगा यहाँ से, ये तो देखो x plus x dash, मुझे पता है किसी अवयव का उसके पूरक के साथ अगर एडिशन करूंगा तो वन आएगा, यानी किसी भी एलिमेंट का उसके कॉम्प्लीमेंट के साथ एडिशन करता हूँ तो क्या आना चाहिए, वन आना चाहिए, वन आता है, आना नहीं चाहिए, वन आता है, मुझे पता है, मैंने आपको लिखवाया था, ठीक है। तो ये हो जाएगा one plus y dash plus, और ये क्या हो जाएगा वाई प्लस, इसको ले लूँगा इसके साथ, प्लस एक्स डैश, ये हो जाएगा। <clears throat> Okay, चलिए अब देखो one plus y dash you की रखो प्लस ये क्या हो जाएगा वन प्लस एक्स डैश, और हमें पता है कि वन प्लस के साथ कुछ भी मैं ऐड करूंगा, वन के साथ कुछ भी ऐड करूंगा तो वो वन ही बनता है, क्योंकि मैंने आपको बताया वन प्लस वन टू नहीं होता है, वन प्लस वन वन ही होता है। तो उस चीज़ से वन के साथ कुछ भी ऐड करोगे तो वन ही जाएगा यहाँ पे, तो वन प्लस और ये क्या जाएगा वन, यानी वन प्लस वन करोगे वो भी बनाएगा। तो हमारा प्रूफ हो गया ये वाली चीज़, यानी x dot y plus x dash dot y dash is equals to क्या होगा, वन होगा। इसका मतलब हमारा ये चीज़ तो प्रूफ हो गई। अब डॉट के लिए आप, डॉट के लिए आप करके देखोगे, ठीक है, डॉट के लिए आप करके देखोगे। अगला लिखवा देता हूं मैं, अगली प्रमेय, अगली प्रमेय अवशोषण नियम, एब्जॉर्प्शन लॉ क्या होता है? एब्जॉर्प्शन लॉ होता है x plus x dot y is equals to x, ये होता है। इसको सिद्ध करना है। अब देखो कैसे सिद्ध करूंगा, यानी ये सिद्ध करना है x plus x dot y is equals to x की जगह यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ, एक्स डॉट वन लिख सकता हूँ, क्योंकि एक्स का वन के साथ मल्टीप्लाई करूँगा एक्स ही आएगा, प्लस एक्स डॉट वाई, यहाँ से एक्स कॉमन ले लूँगा तो वन प्लस वाई, और हमें पता है वन प्लस वाई क्या होगा, वन ही होगा, तो एक्स डॉट वन, तो क्या हो जाएगा एक्स। तो यही सिद्ध करना था मुझे, x plus x dot y, x plus x dot y और x plus x dot y, ये हो गया प्रूफ, यही सिद्ध करना था मुझे। अवशोषण नियम अगला आता है अब आपके पास, अगली प्रमेय है, इजी है, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से हो सकती है ये। X dot x plus y is equals to x, अब ये प्रूफ करना है मेरे को, ठीक है, ये चीज़ प्रूफ करनी है। तो कैसे करूँगा, देखो एक्स लाना है, अलग अलग है, वहाँ पहले प्लस था, अब यहाँ पे डॉट है, यहाँ पे डॉट था, यहाँ प्लस आ गया। तो इसको करने से पहले क्या करूँगा, मुझे क्या करना है, x dot x plus one को एक्स प्लस वाई को एक्स दिखाना है। तो यहाँ एक्स की जगह क्या लिख सकता हूँ, x plus zero dot x plus y. One ton का नियम लगाऊंगा, वन टन का नियम क्या कहेगा, x dot zero plus y, ये क्या होगा, x sorry x plus zero dot y, क्योंकि हम ऐसे खोलेंगे वन टन नियम से ऐसे ही खुलेगा। तो वन टन नियम ये तो कहता है कि एक्स का इसके साथ ऐड करो, मल्टीप्लाई एक्स का फिर इसके साथ ऐड करो, उसी में खुल रहा है ये, तो इस चीज़ को मैं ऐसे लिख सकता हूँ। इसके बाद यहाँ से क्या आएगा, जीरो डॉट वाई क्या होगा, जीरो होगा, यानी x dot x plus y is equals to, ये तो जीरो होगा, यानी एक्स प्लस जीरो, एक्स का जीरो के साथ कट करूँगा तो क्या आएगा, एक्स ही आएगा। तो ये हो गया हमारे पास प्रूफ, ये हो गया हमारे पास प्रूफ। तो ये तो आपके प्रमेय थी जो आपको पेपर में पूछी जाएंगी, डायरेक्ट एक एक दो दो नंबर में प्रमेय पूछी जाती हैं, वो चीज़ थी ये। आगे कंटिन्यू करते हैं अब और देखते हैं सिलेबस में क्या क्या है। अब पढ़ते हैं हम Boolean algebra and lattices, Boolean बीजगणित तथा जालक, ये देखते हैं अब। बुलियन बीजगणित ये आपके सिलेबस में है, नया टॉपिक है बुलियन अलजेब्रा तथा जालक, इनको कर लेना, बहुत ईजी है ये जो अब तक करवा चुका हूँ। बुलियन बीजगणित तथा जालक, पहले परिभाषा लिखेंगे कुछ इसमें, फिर आगे बढ़ेंगे। बूलीय बीजगणित, बूलीय बीजगणित बी प्लस डॉट जीरो और वन, इनसे अलावा कुछ भी यूज नहीं होता बूलीय बीजगणित में, वही चीज़ लिखी है। प्लस होता है, ये क्या होता है, दो चार ही संक्रिया होती हैं, प्लस और डॉट। ये क्या होता है, बाइनरी ऑपरेशन, एडिशन और मल्टीप्लिकेशन। और ये क्या होते हैं, जीरो और वन आइडेंटिटीज होती हैं, यानी तत्समकता होती हैं दोनों की, योग के लिए और गुणा के लिए, पर आधारित, पर आधारित आंशिक क्रम संबंध, आंशिक क्रम संबंध का एक विशेष गुणक, विशेष गुणक है जो प्रत्येक आंशिक क्रम, प्रत्येक आंशिक क्रम संबंध में नहीं होता है, संबंध में नहीं होता है, यानी बी लेस देन आंशिक क्रम संबंध का होता है। ये मैंने आपको बताया था कि किन्हीं दो अवयवों एक्स कॉमा वाई के लिए समुच्चय एक्स वाई का निम्नक तथा उच्चक अवश्य विद्यमान है, अवश्य विद्यमान है। ठीक है, देखिए क्या है इसमें कि सबसे पहले तो इसने ये कहा है कि कोई भी बीजगणित क्या होगा, बीजगणितीय ये वाली पर आधारित आंशिक क्रम संबंध का एक विशेष गुणक है जो प्रत्येक आंशिक क्रम संबंध में नहीं होता है। यानी ये क्या हो, ये कह रहा है कि ये एक प्रकार का क्या है, ब-, आंशिक क्रम संबंध है। मैंने आपको बताया था आंशिक क्रम संबंध कैसे निकालते हैं, जो क्या होता है, क्या क्या बताया था मैंने आंशिक क्रम संबंध के बारे में। आंशिक क्रम संबंध होता है स्वतुल्य होता है, प्रतिसम्मित होता है और संक्रामक होता है, यानी वो सिमेट्रिक, सॉरी रिफ्लेक्सिव होता है, एंटी सिमेट्रिक होता है और क्या होना चाहिए हमारे पास, ट्रांजिटिव होना चाहिए। अगर कोई भी रिलेशन रिफ्लेक्सिव है, एंटी सिमेट्रिक है और हमारे पास क्या है, रिफ्लेक् ट्रांजिटिव है, तो उसको हम बोलते हैं पार्शियल ऑर्डर रिलेशन। आंशिक क्रम संबंध को क्या बोलते हैं इंग्लिश में, पार्शियल ऑर्डर रिलेशन। तो मैंने आपको बताया था कि आंशिक क्रम संबंध होगा, अगर किसी भी जालक में आंशिक क्रम संबंध होगा तो उसमें उच्चक और निम्नक क्या होगा, विद्यमान होगा। तो उसने यही कहा है कि अगर कोई जालक है, अगर वो आंशिक क्रम संबंध है तो उसमें क्या होगा, उसका उच्चक और निम्नक अवश्य विद्यमान होगा। इंग्लिश वालों के लिए रिपीट कर देता हूँ कि आ, ये कह रहा है कि अगर कोई भी लैटिस होगा आपके पास तो लैटिस क्या होगा, वो पार्शियल ऑर्डर रिलेशन को सेटिस्फाई करेगा, पार्शियल ऑर्डर रिलेशन को। और आपने पढ़ा होगा कि पार्शियल ऑर्डर रिलेशन क्या होता है कि ऐसा रिलेशन जो रिफ्लेक्सिव हो, एंटीसिमेट्रिक हो और ट्रांजिटिव हो। तो हम देखेंगे कि अगर हमारे पास कोई लैटिस है और हम पहले चेक करेंगे वो लैटिस क्या हो रहा है, पार्शियल ऑर्डर रिलेशन को सेटिस्फाई कर रहा है, तो हम क्या निकालेंगे उसके मैक्सिमम पॉइंट्स और मिनिमम पॉइंट्स, मैक्सिमम और मिनिमम उसमें क्या करेंगे, एग्जिस्ट करेंगे, बस ये कहा गया है इसमें। ठीक है, चलिए प्रमेय, अब प्रमेय देखते हैं क्या प्रमेय है।
प्रमेय। पहले प्रमेय लिखते जाएँगे और समझते जाएँगे हम साथ साथ में। प्रमेय, प्रत्येक वंटनात्मक प्रत्येक वंटनात्मक पूरित जालक पूरित जालक बी कॉमा लेस देन जहाँ zero not equals to one एक बूलीय बीजगणित एक बूलीय बीजगणित परिभाषित करता है। ये चीज़ मैंने आपको जालक में बता चुका हूँ। ये दोनों चीज़ क्या है, मैं जालक में आपको बता चुका हूँ ये क्या होती है, लेटिसेस में आपको बता चुका हूँ क्या होती है। अब इस प्रमेय को सिद्ध करते हैं। ये कह रहा है कि प्रत्येक बीज बंटनात्मक पूरित जालक zero not equals to one, जहाँ पे zero not equals to one है, एक बुलियन बीजगणित को परिभाषित करता है। इसको बुलियन बीजगणित दिखाना है, यानी इसमें पाँचों प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करवानी है। तो देखो कैसे, जीरो और वन के अकॉर्डिंग। तो पहले हम क्या मानेंगे, प्रमेय, प्रमाण यानी प्रूफ क्या है। देखो परिभाषित करवानी है मेरे को बूलीय बीजगणित। अगर बूलीय बीजगणित होगी तो हमारे पास क्या होगा, इसका उच्चक और निम्नक मान प्राप्त होगा। बूलीय बीजगणित ऐसे ही दिखाते थे हम कि बुलियन एल्जेब्रा, बुलियन बीजगणित हम कैसे दिखाते थे वहाँ पे जालक में जब ये चीज़ें होती थी, जालक पढ़ रहे हैं अब हम, जब जहाँ पे ये चीज़ होती थी तो हम क्या दिखाते थे, उनका उच्चक और निम्नक मान दिखाते थे। ये कॉल करो याद आ जाएगा कि वहाँ पे क्या करते थे हम, इन चीज़ों को दिखाते थे, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसी उच्चक और निम्नक मान निकालेंगे, कैसे होगा कैसे नहीं होगा। देखिए माना b comma less than zero not equals to one एक वंटनात्मक एक वंटनात्मक पूरित जालक है, पूरित जालक है, ये उसने दिया हुआ है। वंटनात्मक पूरित जालक में यही साइन होते हैं, ध्यान रखना। वंटनात्मक पूरित जालक में क्या होते हैं, यही वाले साइन होते हैं, चिन्ह होते हैं, यानी डिस्ट्रीब्यूटिव कॉम्प्लीमेंटेड डिस्ट्रीब्यूटिव लेटिस जो बोलते हैं, वंटनात्मक पूरित जालक, वंटनात्मक पूरित जालक को इंग्लिश में बोलते हैं कॉम्प्लीमेंटेड डिस्ट्रीब्यूटिव लैटिस, ठीक है। उसमें यही होता है। पढ़ना आप, आपके समझ में आए, इंग्लिश वाले जो हैं उनको एक बार पुरानी किताब, सॉरी किताब में पीछे जाके देखना, समझ में आ जाएगा मैं क्यों लिख रहा हूँ ये चीज़। ये दिया हुआ है, जालक है।
और हमने पहले क्या सिद्ध किया हुआ है कि एक्स यूनियन वाई, पहली चीज़ तो हमने ये सिद्ध कर चुके हैं पहले वहाँ पे कि X union Y is equals to Y union X, यानी क्रम विनिमय नियम, क्रम विनिमय नियम, कम्यूटेटिव लॉ, ये सिद्ध कर चुके हैं हम वहाँ पहले, आपने देखा हो पहले ये सिद्ध कर चुका हूँ। और इंटरसेक्शन के लिए क्या हो जाएगा ये, यानी एक्स संग और अपशोषण, संग और अपसंधि बोलते थे इनको हिंदी में, इसको तो संग बोलते थे, इसको अपसंधि बोलते थे, ये भी क्रम विनिमय हो जाएगा, ठीक है। अब for all X Y belongs to B, चूंकि ये तो दिया हुआ है कि बी लेस देन वंटनात्मक है, अतः, अतः दूसरी प्रॉपर्टी ये बी वन हो जाएगी, दूसरी प्रॉपर्टी बी टू क्रम विनिमय दिखा दिया, उसके बाद क्या दिखाएंगे हम, वंटनात्मक दिखाएंगे, ठीक है, साचर्यता। देखो बुलिय बीजगणित सिद्ध करना है पूरित जालक से, मैं आपको पूरा दोबारा बता देता हूँ कि हमें बंटनात्मक पूरित जालक से बूलियन बीजगणित सिद्ध करना है। बूलियन बीजगणित के लिए मैंने आपको तीन चार प्रॉपर्टी बताई थी, कौन कौन सी बताई थी कि क्रम विनिमय होना चाहिए, सा-, साचर्य होना चाहिए, तत्समक अवयव विद्यमान होना चाहिए, प्रतिलोम अवयव विद्यमान होना चाहिए और वंटनात्मक नियम को पालन करने चाहिए। वंटनात्मक तो ऑलरेडी इसने कह रखा है तो इसको सिद्ध करेंगे नहीं। बची चार प्रॉपर्टी कौन कौन सी, क्रम विनिमय वाली, एक आपकी बची तत्समक अवयव वाली, साचर्य वाली और प्रतिलोम अवयव वाली। बस ये चारों हम सिद्ध कर रहे हैं, किसका इस्तेमाल करके, इनका इस्तेमाल करके, अपसंधि और किनका, संघ का इस्तेमाल कर करके ये यूज कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि उसने दिया ही हमें इस तरीके से है कि इनका इस्तेमाल करके हमें ये चारों या पांचों नियम सिद्ध करने हैं, वो चीज़ हम कर रहे हैं। इंग्लिश वालों के लिए बोल देता हूँ कि देखो लास्ट क्लास में जब आप पीछे क्लास में देखोगे तो वहाँ पे हमने क्या किया था कि जो कॉम्प्ली-, कॉम्प्लीमेंटेड डिस्ट्रीब्यूटिव लैटिस था, तो यहाँ पे क्या करना है, हमें बुलियन अलजेब्रा प्रूफ करनी है। और हमें पता है कि बुलियन अलजेब्रा प्रूफ करने के मैंने आपको पांच नियम बताए थे, कौन-कौन से। पहला तो आपको, अ, कम्यूटेटिव लॉ प्रूफ करना है, दूसरा आपको बताया था एसोसिएटिविटी करनी है, और बताया था क्या मैंने, आइडेंटिटी एलिमेंट होना चाहिए, इनवर्स एलिमेंट होना चाहिए और, और डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ सेटिस्फाई करना चाहिए। अब देखो डिस्ट्रीब्यूशन उसने दे रखा है ऑलरेडी, तो डिस्ट्रीब्यूशन लॉ को तो हम प्रूफ करेंगे नहीं, हम ओनली प्रूफ करेंगे कम्यूटेटिव लॉ जो हम कर चुके हैं। उसके बाद मैं प्रूफ कर रहा हूँ एसोसिएटिव लॉ, उसके बाद करूँगा आइडेंटिटी एलिमेंट, उसके बाद करूँगा इनवर्स एलिमेंट। बस ये प्रूफ करना है, इससे प्रूफ हो जाएगा। इन चीज़ों का यूज़ करके प्रूफ करना है, क्योंकि उसने इन्हीं चीज़ों का प्रूफ कर, करवा रहा है यूज़ करके, ठीक है। तो तीसरा है बी टू, यानी दूसरी प्रॉपर्टी, और तीसरी प्रो-, सेकंड प्रॉपर्टी क्या थी, साचर्य नियम, एसोसिएटिव लॉ। अब उसको देख रहे हैं हम, तो क्या हो जाएगा, एक्स ये हो गया बस। बी थ्री क्या थी, चलो इसको बाकी का आपको मैं आपको होमवर्क देके जा रहा हूँ। दो प्रॉपर्टी मैंने सेट करवा दी, मैं देखना चाहता हूँ आप कितने लोग पढ़ते हो लास्ट क्लास में, कितने लोग पीछे जाके रिवाइज करते हो या फिर नहीं पढ़ते हो। ये चीज़ मैं आपके लिए छोड़ के जा रहा हूँ कि आपको ये बाकी के दो रूल्स और फॉलो करने हैं, एक तो आइडेंटिटी एलिमेंट वाला और एक इनवर्स एलिमेंट वाला, ये आपको प्रूफ करने हैं दोनों, ठीक है। चलिए आगे हम पढ़ेंगे अब बुलियन अलजेब्रा है, थोड़ा सा एक थोड़ा और बहुत और बचा है, उसको पढ़ने के बाद ये यूनिट सेकंड चल रही है, अभी तो काफ़ी टाइम लगेगा, तीन से चार लेक्चर लगेंगे, सेकंड यूनिट कंप्लीट हो जाएगी। इन्फॉर्मेशन ये है कि आपको कल टेस्ट है, टेंशन लेना नहीं है, इजी पेपर है, सबको टेस्ट देने आना है, कंपलसरी है। दो क्लासेस में आपकी एक क्लास में तो टेस्ट लूँगा और एक क्लास में आपको मैं पढ़ाऊँगा न्यू आपके प्रैक्टिकल वाला, तो प्रैक्टिकल के क्वेश्चंस करवाऊँगा, प्रैक्टिकल वाली किताब स्टार्ट करूँगा मैं, तो सबको कंपलसरी आना है, ठीक है। मिलते हैं कल क्लास में, और कल की क्लास में आगे बढ़ेंगे हम, क्या होता है क्या नहीं होता। Thank you.